गुड मॉर्निंग दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोग TRIANGLE चैप्टर शुरू किए थे और उस TRIANGLE चैप्टर में हम लोग बीपीटी थ्योरम सीखे थे। आज हम लोग पाइथागोरस थ्योरम को सीखेंगे जो एग्जाम ऑफ आइडियाज़ के अनुसार जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर। थ्योरम में क्या कहता है? Theorem 6.7, if a perpendicular is drawn from the vertex of the right angle triangle. चलिए इतना पहले हम लोग समझ लेते हैं कि एक right angle triangle है, ये हो गया आपका right angle triangle, ठीक है। If a perpendicular is drawn from the vertex of right angle triangle, यानी right angle triangle से राइट एंगल से hypotenuse पर perpendicular डालेंगे, ठीक है ना, टू द hypotenuse, यानी hypotenuse पे हम perpendicular डालेंगे। तो नाम रख लीजिए ए बी सी और यहां से आप perpendicular डालिए, किस पे डालेंगे? hypotenuse पर। ये हो गया hypotenuse पे हमने perpendicular डाल दिया, नाम रख लिए डी, ठीक है। Then triangles on the both side of the perpendicular, यानी ये जो हम perpendicular डाले हैं एसी पर, जो बीडी perpendicular डाले हैं इसके दोनों साइड में, यानी ये TRIANGLE और ये TRIANGLE, ये दोनों TRIANGLE आपस में क्या होंगे? सिमिलर होंगे to the whole triangle and each other. यानी कहने का मतलब है कि यदि एक right angle triangle में राइट एंगल से hypotenuse पर यदि हम perpendicular डालेंगे तो perpendicular जो होगा उसके दोनों दोनों साइड के जो TRIANGLE होंगे, यानी ये TRIANGLE बड़े वाले TRIANGLE का सिमिलर होगा, ये TRIANGLE बड़े वाले TRIANGLE का सिमिलर होगा, साथ में ये दोनों आपस में सिमिलर होंगे। तो चलिए क्वेश्चन में सीधा आते हैं। तो गिवन क्या दिया हो? सबसे पहले तो थ्योरम का रूल है कि पहला लिखेंगे आप गिवन, उसके बाद लिखेंगे क्या आपको प्रूफ करना है। यदि कंस्ट्रक्शन की आवश्यकता है तो कंस्ट्रक्शन करेंगे और आवश्यकता नहीं है तो कंस्ट्रक्शन नहीं करेंगे और सीधा प्रूफ में आ जाएंगे। तो चलिए सॉल्यूशन करते हैं। यहां पर है आपका पहला गिवन क्या दिया, तो गिवन में क्या दिया है? गिवन में दिया है in triangle A B C angle B is right angle, क्या है? राइट एंगल, ठीक है, राइट एंगल। और क्या दिया हुआ है? B D, B D perpendicular on A C, ये भी आपका दिया हुआ है, B D perpendicular on A C ये भी दिया हुआ है। आपको प्रूफ क्या करना है? टू प्रूफ करना है टू प्रूफ करना है कि triangle A B C A B D similar होगा A triangle A B C के, फिर triangle C B D, C B D जो होगा, सी बी डी होगा किसके सिमिलर होगा, ए बी सी के, और साथ में ये दोनों आपस में सिमिलर होंगे। Triangle A B D similar होगा triangle C B D के। एक बात आपको ध्यान में रखना होगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि किसी भी triangle में, किसी भी triangle मतलब right angle triangle में, किसी भी right angle triangle में right angle से यदि hypotenuse पे perpendicular डालते हैं तो ये जो ऊपर वाला triangle होगा, यदि ये वाले साइड को यदि आप बेस लेते हैं, क्यों बेस ले रहे हैं, क्योंकि ये देखिए यहाँ पर क्या है, ये right angle है, right angle के सामने वाला ये hypotenuse होगा। तो यहाँ पर डिसाइड करना हो कि यदि ये आप इसको बेस लेते हैं तो ये आपका perpendicular होगा, और यदि ये perpendicular लेते हैं तो ये बेस होगा। बस इसको ध्यान में रखते हुए जैसे इसको बेस रखते हैं तो ये नीचे वाला क्या हो जाएगा, perpendicular हो जाएगा, और यदि इसको perpendicular रखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, नीचे वाले triangle के लिए बेस हो जाएगा। तो ये बात आप हमेशा आप ध्यान में रखिएगा। तो यदि आप इसको perpendicular लेके चल रहे हैं तो इसको इस triangle में आपको ये वाला क्या लेके चलना होगा, बेस लेके चलना होगा। तो चलिए हम सीधा आते हैं, लिखते हैं क्या प्रूफ करना है, A B D similar to A B C. तो आपको यही दोनों triangle में जाना होगा, ए बी डी सिमिलर करना है ए बी सी के, यानी छोटा triangle करना है बड़े वाले triangle के। तो प्रूफ में आइए, प्रूफ में, प्रूफ में क्या करिएगा, आप सीधा लिखिए in triangle A B D, A B D and triangle A B C. इस triangle में आइएगा, इस triangle में क्या करिएगा आप देखिए, यहां पर देखिए A A B A B D, इस triangle में देखिएगा तो ये एंगल आपका क्या है, angle A equal to angle आप लिख सकते हैं ए। अब यहाँ एंगल ए लिख रहे हैं, यहाँ भी एंगल ए लिख रहे हैं, तो आपको पता नहीं चल रहा हो कि क्या लिख रहे हैं। तो एंगल ए को अच्छे से डिफाइन करिए, B A D, B A D is equal to हो जाएगा बी ए सी। तो यहाँ लिखिए बी ए सी लिखिएगा। उसके बाद आप लिखिए ये एंगल छोटा वाला triangle में A D B, A D B is equal to हो जाएगा A B C, A B C. ये क्यों हो जाएगा, क्योंकि ये right angle हो जाएगा 90 डिग्री, क्योंकि यहाँ भी 90 डिग्री है और यहाँ भी 90 डिग्री। ये दोनों आपस में क्यों इक्वल हुआ, क्योंकि बी ए डी बोलिए या बी ए सी बोलिए, तो ये दोनों आपस में क्या होंगे, कॉमन। तो यहाँ लिख दीजिए कॉमन, ठीक है, ये हो गया। अब बताइए किसी भी दो TRIANGLE में क्या होता है, यदि दो एंगल इक्वल होते हैं तो वो TRIANGLE क्या कहलाते हैं, सिमिलर कहलाते हैं। रूल क्या होता है, ए ए सिमिलैरिटी। तो यहाँ देख रहे हैं इस TRIANGLE में ये एंगल आया, फिर इसी TRIANGLE में ये एंगल आया, यानी दो एंगल आया, इसमें भी दो एंगल आया, तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे। तो यहाँ लिख दीजिए A B D similar to triangle क्या हो जाएगा, ए बी सी के, ठीक है, समय, यानी ये TRIANGLE बड़े वाले TRIANGLE के सिमिलर हो गया। उसी प्रकार से अब ये तो प्रूफ हो गया हमारा, दूसरे वाले में आते हैं। इन TRIANGLE क्या प्रूव करना है, यहाँ लिखना है C B D, in triangle C B D, C B D and triangle आप क्या हो जाएगा ए बी सी। इसमें क्या हो जाएगा, सी बी डी में जाएंगे, यानी छोटा TRIANGLE, कौन सा triangle, triangle C B D, C B D में जाएंगे। तो इस TRIANGLE में देखेंगे तो B C D is equal to B C A हो जाएगा। क्या हो जाएगा, B C D is equal to हो जाएगा एंगल बी सी ए, ये क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कॉमन, ठीक है। उसके बाद देखेंगे कि आपका ये एंगल ए बी सी और बी डी सी आपस में इक्वल हो जाएगा, तो लिखिए यहाँ पर B D C is equal to हो जाएगा एंगल ए बी सी, क्या हो जाएगा, right angle, ठीक है, इस प्रकार से हो जाएगा। तो यहां भी देख रहे हैं एक B C D B C A, ये एंगल कॉमन हो गया, ए बी सी ये right angle हो गया, बी डी सी ये भी right angle हो गया, यानी दो एंगल हो गया। तो एंगल एंगल सिमिलरिटी से ये दोनों TRIANGLE, ये TRIANGLE और बड़ा वाला TRIANGLE क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा। तो लिखिए triangle C B D similar to triangle क्या हो जाएगा, ए बी सी। कौन सा रूल लगेगा, एंगल एंगल सिमिलैरिटी। क्या बोलेंगे, एंगल एंगल सिमिलैरिटी, ठीक है, एंगल एंगल सिमिलैरिटी। तो यहां भी आप लिखिएगा एंगल एंगल सिमिलैरिटी, ठीक है, हो गया, एंगल एंगल सिमिलैरिटी लिख लीजिएगा। अब यहां पर देखिए जरा, ये छोटा वाला TRIANGLE बड़े वाला TRIANGLE के सिमिलर है, ये छोटा वाला TRIANGLE बड़े वाला TRIANGLE सिमिलर है, यानी ये दोनों ही छोटा बड़े वाले TRIANGLE के सिमिलर है, तो ये आपस में भी सिमिलर होगा। तो यहाँ लिखिए इक्वेशन वन, तो क्या लिखिएगा आप यहाँ पर, इसको लिखिए आप इक्वेशन वन और इसको आप लिखिए के इक्वेशन टू। तो यहाँ लिखिए सीधा फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, तो लिखिए ये A B C equal to है ए बी डी, यहाँ भी ए बी सी छूट गया, A B C equal to है सी बी डी, तो यानी ये इक्वल टू ये सिमिलर है, ये दोनों आपस में बेस सेम है, तो ये इसके सिमिलर है, ये इसके सिमिलर है, और ये दोनों आपस में सेम एंगल है, तो ये वाला जो सेम TRIANGLE है तो ये दोनों आपस में सिमिलर हो जाएगा। तो यानी क्या हो जाएगा, triangle A B D similar to triangle C B डी, इस प्रकार से आपस में सिमिलर हो जाएगा। तो ये वाला प्रूफ हो गया आसानी से। पाइथागोरस थ्योरम में क्या बोल रहा है, पहले तो ये समझिए कि जो लाइन आपको लिखा हुआ रहेगा, जब तक आप उसे ना समझेंगे आप इसको बना ही नहीं पाएंगे। तो पहले इसी को समझिए। इन राइट एंगल ट्रायंगल, तो राइट एंगल ट्रायंगल, चलिए राइट एंगल ट्रायंगल बना लेते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल, ये हो गया राइट एंगल ट्रायंगल, नाम लिख लीजिए ए बी सी, ठीक है। In right angle triangle the square of the hypotenuse, यानी hypotenuse का जो स्क्वायर होगा, स्क्वायर ऑफ द hypotenuse, यानी ए सी hypotenuse होगा। राइट एंगल ट्रायंगल कौन है, बी राइट एंगल है, तो इसके सामने वाला hypotenuse ये हो जाएगा। तो hypotenuse का स्क्वायर करेंगे is equal to the sum of the square of the other two sides, यानी hypotenuse का जो स्क्वायर करेंगे तो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर के आपस में इक्वल होगा। तो यानी कि गिवन क्या दिया, सबसे पहले आप लिखिए गिवन, इसमें क्या दिया हुआ गिवन, ठीक है, गिवन दिया हुआ है आपका in triangle A B C angle B is equal to 90 degree. To proof क्या करना है, टू प्रूफ करना है कि जो hypotenuse का स्क्वायर होगा, hypotenuse यहाँ पर कौन है, ए सी, तो ए सी का जो स्क्वायर होगा वो इज इक्वल टू होगा ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। क्या होगा, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ये आपको प्रूफ करना है। तो प्रूफ करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको क्या करना होगा, बी से ए सी पर perpendicular डालना होगा। तो हम कंस्ट्रक्ट करेंगे इसके लिए, टू कंस्ट्रक्ट, क्या कंस्ट्रक्ट किए, कंस्ट्रक्ट किए B D perpendicular on A C, B D perpendicular on A C, यानी B D perpendicular on A C, यानी ए सी पर perpendicular डाले। तो यहां पर लिखिए बी डी perpendicular डाले किस पे, ए सी पर, ठीक है। तो यहां पर इस प्रकार से हो जाएगा। अब यहां पर देखिए, यहां पर कि यहां पर देखिए कि इस ट्रायंगल में, ठीक है, और बड़े वाले ट्रायंगल में जाएंगे तो यहां पर हमको क्या प्रूव करना है, ए सी का square is equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो आपको क्या करना है, यहां पर सबसे पहले जाना है ये छोटा वाला ट्रायंगल में और फिर बड़ा वाला ट्रायंगल में। तो लिखिए इन ट्रायंगल प्रूफ कर रहे हैं, ठीक है, in triangle A B D, A B D and triangle A B C. अब बताइए ए बी डी और ए बी सी आपस में सिमिलर होगा या नहीं होगा? ए बी डी सिमिलर होगा ए बी सी बड़े वाले ट्रायंगल का, होगा या नहीं होगा? तो अभी हम जस्ट बताए, थ्योरम बताए कि यदि किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में राइट एंगल से hypotenuse पर perpendicular डालेंगे तो ये छोटा वाला ट्रायंगल बड़े वाले ट्रायंगल के सिमिलर होगा, ये छोटा वाला ट्रायंगल बड़े वाले ट्रायंगल के सिमिलर होगा, और ये दोनों आपस में सिमिलर होगा, जो हम यहाँ प्रूफ किए। देखिए यहाँ पर अभी हम प्रूफ किए, ये देखिए, ठीक है। तो बस हमें यही चीज यूज करना है। आप क्या करिएगा, इस ट्रायंगल में आइएगा, छोटा वाला ट्रायंगल में और बड़े वाले ट्रायंगल में, तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा। तो यहाँ लिखिए, सीधा सीधी लिख सकते हैं हम, triangle A B D सिमिलर टू triangle हो जाएगा ए बी सी, किस रूल से, ए ए सिमिलैरिटी, ठीक है, हो गया। जब triangle सिमिलर हो जाएंगे तो हम पहले पढ़ चुके हैं, जब किसी भी triangle जब सिमिलर होते हैं तो उसके साइड्स क्या होंगे, प्रोपोर्शनल होंगे। तो यहाँ पर देखिए ए बी डी, तो इसमें हम बोले थोड़ा देर पहले बताए थे आपको, ये जो perpendicular होगा तो ये बेस होगा। इसी तरह यदि इस पर hypotenuse डाले हैं तो यदि इस छोटे वाले triangle में यदि इसको आप perpendicular लेते हैं तो ये आपका नीचे वाला क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। तो चलिए किस triangle के लिए, इस triangle के लिए बेस हो जाएगा ये वाला, और इस triangle के लिए perpendicular ये वाला हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर आते हैं, तो यदि triangle सिमिलर हैं तो साइड्स क्या होंगे, प्रोपोर्शनल होंगे। तो यहाँ लिखिए, क्या लिखिएगा, perpendicular of a triangle A B D, ठीक है, बाय लिखिए perpendicular of triangle, triangle A B C is equal to लिखिए फिर, क्योंकि साइड्स प्रोपोर्शनल में होंगे तो लिखिए फिर hypotenuse, hypotenuse ऑफ triangle आपका लिखिए A B D by hypotenuse of, of triangle आपका लिखिए ए बी सी, हो गया। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। अब यहाँ पर बताइए perpendicular और ए बी डी कौन होगा, ए बी डी का perpendicular कौन, ये लिए, ये लिए हैं, तो लिखिए ए डी बाय, अब इसका perpendicular बड़े वाले triangle के लिए कौन होगा, ए बी होगा, तो ए बी लिखिए इज इक्वल टू लिखिए यहाँ पर इसका hypotenuse ए डी बी का hypotenuse कौन होगा, ए बी होगा, क्योंकि ये right angle है तो इसके सामने वाला hypotenuse होगा ए डी, तो यहाँ लिखिए ए डी, ठीक है। और hypotenuse of A B D ना, hypotenuse लिखिए ए बी, सॉरी hypotenuse कौन होगा, hypotenuse होगा ए बी, तो यहाँ लिख दिए hypotenuse ए बी, ठीक है। और इसका hypotenuse बड़े वाले triangle का hypotenuse कौन हो जाएगा, ए सी, तो यहाँ लिखिए ए सी, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिए और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिए, तो ए डी मल्टीप्लाई बाय कौन हो जाएगा, ए सी, इधर क्या हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ए बी और ए बी मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, ए बी स्क्वायर। चलिए नाउ अगेन, चलिए नाउ इन triangle आपका किसमें जाएंगे, इन triangle जाएंगे आपका B D C, B D C, B C D बोलिए या बी डी सी बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है। एंड triangle आपका ए बी सी में, ए बी सी में, तो इसमें क्या लिखिए, देखिए यहाँ आप लिखे हैं perpendicular, तो यहाँ लिखिएगा इस triangle का बेस लिखिएगा, तो base of triangle A B B C D, ठीक है। तो फिर इसका भी बेस लिखिएगा, तो base of triangle A B C, इधर क्या लिखिएगा, hypotenuse लिखिए, hypotenuse of triangle A B C D, और फिर नीचे में लिखिए hypotenuse ऑफ triangle क्या लिखिएगा, ए बी सी, ऐसा लिखिएगा। अब बेस कौन हो जाएगा इस triangle के लिए, हम बोले यदि इस triangle में यदि आप इसको perpendicular लेते हैं तो इस triangle के लिए इसका जस्ट उल्टा वाला बेस होगा, तो बेस कौन हो जाएगा, डीसी। तो यहाँ लिखिए डीसी, और बड़े वाले triangle का बेस कौन हो जाएगा, बीसी, तो यहाँ लिखिए बीसी, ठीक है। अब ये वाला बीसीडी, बीसीडी में जाएंगे तो इसका सामने वाला जो है ये वाला hypotenuse होगा, तो hypotenuse हो जाएगा आपका बीसी, और इसका क्या हो जाएगा, इसका बड़े वाले triangle का hypotenuse कौन हो जाएगा, एसी, तो यहाँ लिख दिए एसी। तो अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए DC multiply by AC is equal to, या बीसी उधर जाएगा तो बीसी इंटू बीसी, तो हो जाएगा बीसी स्क्वायर, ठीक है। अब इसको लिखिए इक्वेशन वन और इसको लिखिए इक्वेशन टू। अब adding equation one and two, अब एडिंग क्यों कर रहे हैं, देखिए ए बी स्क्वायर और बी सी स्क्वायर, यहां जरा देखिए, देखिए यहां लिखा हुआ A B square plus B C square, तो यहां पर क्या है, प्लस है, तो इसीलिए इसको इक्वेशन वन रखेंगे और इसको इक्वेशन टू रखेंगे, इसको और इसको जोड़ेंगे तो इधर वाला आ जाएगा, तो इधर वाला अपने आप आ जाएगा। तो adding equation one and two क्या लिखेंगे, एडिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो जरा जोड़िए, A D into A C plus D C into A C is equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। अब यहां से देखिए ए सी और ए सी कॉमन चल जाएगा, जरा ए सी ए सी कॉमन लिए तो क्या आएगा, A D plus D C is equal to क्या होगा, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर स्क्वायर, ठीक है। अब A D plus D C, जरा देखिए A D plus D C तो क्या हो रहा है, ए सी हो रहा है, तो यहाँ लिखिए ए सी इंटू ए सी, यहाँ इंटू छुपा हुआ है, A C into A C is equal to क्या होगा, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो ए सी और ए सी इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए सी स्क्वायर, तो A C square is equal to हो जाएगा ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। इस प्रकार से आपका प्रूव्ड हो गया। तो इसकी इस तरह से आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। थ्योरम आशा है आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट में हम लोग इससे रिलेटेड क्वेश्चन को देखेंगे कि कैसे क्वेश्चन आते हैं और कैसे उसको सॉल्व कर सकते हैं। धन्यवाद।